Hello everyone, welcome back to my channel Mama Baby, hope you guys are fine बच्चों में speed up या जिसे हम parents normally vomiting भी कहते हैं इसका होना बहुत ही common है and 99.9% बच्चों के cases में यह हमें देखने को मिलता है बच्चों में speed up initial कुछ months में हमें देखने को मिलता है and 6 months तक आते आते या तो यह बच्चों में काफी कम हो जाता है या पूरी तरह से stop हो जाता है पर कुछ बच्चों के cases में यह हमें 1 year तक भी देखने को मिलता है speed up इतना common है, इतना normal है still इसे relate बहुत सारे questions हम parents के मन में उठते हैं so उन सभी questions को detail में answer करने के लिए आज की video dedicated है उन सभी parents के लिए जो अपने बच्चों के speed up से relate सारी बाते detail में चानना चाहते हैं video में मैं आपको detail में उन सभी questions के answer करूंगी जो कि बहुत ज़्यादा जरूरी है आख के लिए जानना क्यूंकि speed up एक तरफ जहां बहुती normal and common है वहीं दूसरी तरफ अगर कुछ जरूरी बातों का ध्यान ना रखा जाए तो ये बच्चों में severe cause भी कर जाता है और कई बार हमें doctor की consultation लेना भी बहुत जादा important होता है video काफी जादा informative and काफी जादा helpful है उन सभी parents के लिए जिनके बच्चे under one year है तो प्लीज अगर आपके बच्चे under one year है तो ये वीडियो शुरूर से एंट तक ध्यान से जरूर देखेगा वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप लोगों को हमारी वीडियो अच्छी informative and genuine लगती है तो हमारी वीडियो को डेहिर जाला प्यार देने के लिए हमारी वीडियो को लाइक करना बिलकुल ना भूले चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें नीचे दिख रहे रेट करके subscribe पे हिट करके और अपहला आइकन को प्रेस करना तो बिलकुल ना भूले ताकि हमारी upcoming वीडियो के notification time to time आप लोगों तक पहांसते रहे तो वीडियो शुरू करते हैं बच्चों में spit-up होना बहुत ही normal बहुत ही common है generally यह सभी बच्चों को होता है still spit-up से relate बहुत सारे questions हमारे मन में उठते हैं और कई बार हम spit-up को vomiting के साथ भी mix कर देते हैं तो सबसे पहला question हमारे मन में spit-up से relate जो उठता है वो है कि spit-up और vomiting के बीच क्या difference है हम कैसे recognize करेंगे कि यह normal spit-up है यह एक vomiting है अगर बच्चा गाड़े दूद दही यह पनीर जैसा कुछ भी निकालता है और उसका color white है तो यह spit-up है वोमिटिंग नहीं है साथ में इसकी quantity बहुत कम होगी अगर बच्चा किसी और कलर में आने की yellowish या greenish या किसी brownish कलर में कुछ निकाल रहा है और उसकी quantity बहुत जादा है साथ में बच्चा बड़ा uncomfortable feel कर रहा है और बच्चा इसके साथ में other symptoms भी show कर रहा है जैसे बच्चे को fever है बच्चे का stomach ठीक नहीं है बच्चा lose motion कर रहा है या फिर बच्चे को constipation है तो फिर यह vomiting है यह normal spit-up नहीं है इससे relate next question आता है कि spit-up की form क्या होती है जैसे मैंने आपको अपने previous question के answer में बताया कि spit-up की form गाड़े दू, दही या पनीर जैसी होती है और इसका color एक दम white होता है साथ में इसकी quantity बहुत कम होती है यानि कि बच्चे spit-up बहुत कम quantity में करता है इससे relate third question आता है कि बच्चे spit-up एक दिन में कितनी बार करते हैं देखिए ऐसी कोई guideline नहीं है या कहीं rule book नहीं है कि बच्चे spit-up एक दिन में इतनी ही बार करेंगे हो सकता है बच्चे 4-5 बार करें हो सकता है बच्चे 6-7 बार करें या हो सकता है बच्चे 8-10 बार भी spit-up करें दिन में बट normally बच्चे 3 2-4 करते हैं इससे जादा भी कर रहे हैं और स्पीरप की फार्म वही है जो मैंने आपको भी बताही है तो फिर ये बहुत नॉरमल है इसे नेक्स कुशन आता है कि बच्चे इस पीट उप करते ही क्यों करने के बच्चों के बहुत सारी reason हो सकते हैं बच्चों का सबसे पहला reason होता है कि बच्चे क्योंकि feeding के बाद बप नहीं करते हैं बच्चों का बप करना बहुत जादा ज़रूरी होता है क्योंकि बच्चे feeding लेते समय access gas ले लेते हैं जो कि speed up के रूप में बाहर आ जाती है मैंने बॉपिंग पर भी एक डीटेल वीडियो बनाई है बॉपिंग टेकनीक उसमें मैंने बताई है तो वीडियो ज़रूर देखें आपके काफी हल्प करेगी बच्चों को बॉप लाने में ओपर आई बटन से आपको उसकी लिक मिल जाएगी अदरवाइस में दिस्क्रिप मंट्स में बच्चों का डाइजेस्टिव सिस्टम काफी जादा वीक होता है जिसे डेवलप उन में एक लिए सिक्स मंट्स या वानियर का टाइम लगता है तो बच्चे इसलिए भी स्पीट अप करते हैं इसका नेक्स्ट रिजन होता है कि बच्चे ओवर फीडिंग कर ले और उसके बाद हम उसे खिलाने लगए याने कि हम उसे या तो बिठाने के ट्राय करने लगए या टमी टाइम देने लगए या बच्चे को उच्छानने लगए तो इस वज़े से बच्चे स्पीट अप कर देते हैं इसका नेक्स्ट रिजन हो सकता है फॉर्मुला फीड कि बच्चे बच्चों के स्पीट अप करने लगते हैं अगल नेक्स्ट करने लागते हैं तो यह बहुँ की आप करेंगे इसके बुट करेंगे सबसे पहली चीज आपको बच्चे का Spit-up pattern अच्छे से नोट करना है कि बच्चे को कितनी बार कर रहा है और किस चीज के बाद कर रहा है यानि कि अगर आपने बच्चे को feeding दी क्या बच्चा उसके इमिजेट बाद कर रहा है या फिर आपने बच्चे को कोई activity कर वाई feeding के बाद उसके बाद बच्चा कर रहा है या फिर बच्चे ने फॉर्मुला फीड लिया और उसके बाद बच्चा कर रहा है तो यह काफी हम आपको यह जहने वे कि एक्च्वल रिजन क्या है बच्चे कि भुदक करने में का बच्चे के बच्चे के बेंसिक जो रिजन होते हैं वह मैंने आपको बताए अब मैं आपको solution बिताती हूं कि आप इसके लिए बच्ची को सबसे पहले बः ज़र ताकि बच्चे ने चाहे बर्ब कर लिया इस्टिल उसका जो मिल्क यह अच्छे से डाइजेस्ट हो जाए बच्चे के पेट में जो एकसे गयास है वह बहार निकल जाए ताकि बच्चे को स्पिट अपना हो के बच्चे को आप Frреquently feed दें ग।क कम क्यांटिटी में दें जैसे कि बच्चे को पता होगा आपको पता होगा कितनी दें तक स्पिडिंग करता है तो उससे थोड़ी कम क्यापकरते में दें बच्चे को अगर बच्च जादा या कम हो जाएगा तो आपको health मिलेगी यह जानने में कि आपके बच्चे का speed up normal है अब हम answer करेंगे सबसे last and सबसे important question को कि कभी speed up normal नहीं है और हमें बच्चे को डॉक्टर के पास लेकि जाने की जरूरत है अगर आपका बच्चे speed up कर रहा है और वो greenish, brownish या yellowish color का है तो वो normal speed up तो बिल्कुल भी नहीं है आपका बच्चा जो भी speed up कर रहा है उसकी quantity बहुत जादा है याने कि वो एक vomiting जैसा ही है and speed up करते हुए आपका बच्चा काफी जादा uncomfortable है बच्चा रो रहा है बच्चा कोई ना कोई sign बिल्कुल भी नॉर्मल नहीं हो सकता बच्चे का वेट 5-6 मन तक आते हाते उसके बर्थ वेट का डबल हो जाता है जब बच्चा वन इस सीक्वेंस में नहीं हो रहा है जो कि आपको जनरली आपको डॉक्ट भी नॉर्मल नहीं है अब आपको डॉक्टर की कंसल्टेशन की बहुत ज़रूरत है तो उस टाइम पर आपको बच्चे को नॉर्मली ना लेकर आपको इमीजेटली डॉक्टर के पाथ जाना है यह चेक करवाने के लिए कि करने से पहले आपको अगेन यह इंफ्रमिशन देना चाहूंगी कि बच्चों में बहुत कॉमान है 99.9% बच्चों में होता ही है बच्चों में 6 मन तक आते आते स्टॉप या कम इसलिए हो जाता है क्योंकि बच्चे बैठने लगते हैं बच्चों का डाइजेस्टिव सिस्टम थोड़ा से स्ट्रॉंग हो जाता है कुछ बच्चों में यह क्योंकि वानियर तक भी चलता है तो बिल्कुल टेंशन में कीजिए अगर आपके बच्चे में कर रहा है कि हर बच्चे का डाइजेस्टिव सिस्टम इम्मुनिटी सिस्टम डिफरेंट डिफरेंट होता है तो गुज बच्चों में वानियर तक भी चलता है जो कि बहुत नौर्मल मैंने वीडियो में जो भी आपको साइन बताएं है कि बच्चे इस तरह के स्पिट अप बच्चों को होता है जो अपने आप डिफरेंट चला जाता है अगर आपको लगते आपके बच्चे के स्पिट अप नॉर्मल नहीं है यह एक वामिटिंग है यह प्रॉब्लम का साइन है तो इसे बिना बच्चे को डॉक्टर के पास प्ली ज़रूर लेकर जाए इससे पहल बच्चों में स्पिट अपिया वामिटिंग की प्रॉब्लम को लेके बहुत सब्सक्राइब बच्चों में है और उनके बच्चे अंडर वनियर है मामा वीवी चैनल का वीडियो बनाने का में मोटिव है अपने परसनल एक्सपिरियंस अपनी परसनल नॉलेच को जादर से शेयर करना यूट्यूब प्लेटफार्म पे ताकि सभी पेरेंट्स की हेल्प हो सके हमारे परसनल एक्सपिरियंस के थूप वीडियो अच्छी इंफर्मेटिव एंड जैनुवन लगी तो वीडियो के लाइक ज़रूर दे हमें इंकरेज करने के लिए हमारे चैनल को सब्स् झाल